जी बिसमिल्ला रख्मान ररहीम असलाम अलेकुम तो आल स्टुएंट्स अगें वल्कम इन दा क्लास आफ कंप्योटर साइंस स्टुएंट्स हम चप्टर नंबर फाइव डिसकस कर रहे हैं कंप्योटर और्किटेक्चर और आज इसका हम जो टॉपिक डिसकस करने वाले हैं that is called I'll Unit I'll stand for Input and Output स्टुएंट्स हम इस चप्टर के बारे में अगर बात करें तो इसमें कंप्योटर जो हमारा अर्किटेक्चर है उसको हमने डिसकस किया हमने देखा कि inside the casing हमारा motherboard लगा होता है और हमारी कुछ devices motherboard के साथ directly connected होती है और कुछ devices motherboard के साथ indirectly connected होती है For example अगर आप बात करें motherboard के उपर RAM हमारी directly connected है ROM हमारी motherboard के साथ directly connected है हमारा CPU motherboard के साथ directly connected है लेकिन अगर मैं बात करूँ keyboard की, mouse की, printer की, monitor की तो all these devices are indirectly connected with motherboard तो हमारा कुछ इस तरह का architecture होता है और हर device अपना-पना role play करती है RAM अपना role play करती है CPU अपना role play करता है input output devices अपना role play करती है तो आज हमने ये देखना है कि हमारा जो IO unit है इसका क्या role है और हमने इसको क्यों introduce करवाया है basically IO unit का जो purpose है जो मकसद है हमारी computer के साथ लगी तमाम input और output devices को control करना तो क्या इसके बगेर हम input और output device को control नहीं कर सकते थे क्या हमारा CPU इन devices को control नहीं कर सकता तो बहुत सारे question arise होते है यह मेरी अगर एक picture देखें यहां पर तो यह हमारे पास student CPU है CPU के साथ यह हमारी buses attach है data bus, address bus and control bus आपको पता है के computer के inside हमारे जितने भी components लगे हुए इनकी आपस में communication कैसे होती है with the help of buses और अगर इसको आप देखें तो हमारी keyboard, mouse, हमारा printer हमारी magnetic disk यह तमाम जो devices हैं यह connected हैं किस से? CPU से लेकिन with the help of buses इसका मतलब है के directly हमारी यह devices CPU से connected नहीं हमने indirectly इनको connect किया हुए with the help of buses बलके इनके दरम्यान में यहां पे यह हमने कोई interface भी लगाया हो अब interface को समझना जरूरी है के interface basically क्या होता है so let's interface for example अगर आप बात करें user की और computer की तो दरम्यान में जो window operating system है वो working as a interface के computer और user के दरम्यान में interface है जो दोनुं की help कर रहा है मेरी बात computer तक मुझे आ रहा है और computer की बात मुझे तक मुझे आ रहा है तो window is working like a interface अगर दरम्यान में window ना हो तो मैं computer cooperate नहीं कर सकता तो बिलकुल यहां पे भी हमारे जो interfaces है या आप इनको translator कह लें interface कह लें कुछ भी कह लें तो यह दरम्यान में यह हमारे interfaces link है जो क्या करते हैं कि हमारे इन devices को CPU के साथ connect करते हैं अब इन interfaces को लगाने का purpose क्या है अगर आप students यह एक line read करें all input and output devices are not directly connected to CPU के हमारी तमाम input और output devices जो हैं वो CPU से directly connected नहीं होती उसकी reason क्या है इसको one by one discuss करते हैं पहली बात तो students यह है speed factor के हमारी जो input output devices हैं इनकी speed में और CPU की speed में बहुत difference हमारा CPU millions of instructions और billion of instructions per second execute कर सकता है लेकिन हमारी जो devices हैं उनकी speed इतनी ज्यादा नहीं है अगर हम इन devices को CPU के साथ directly connected कर दें तो CPU को बहुत सारा weight करना पड़ेगा उसका बहुत सारा time based होगा तो दूसरी reason students क्या है data format अब CPU data को process करने के लिए एक वकत में कितना data उठाता है उसका word size कितना है या CPU RAM से कितना data उठाता है एक बार में उसको process करने के लिए for example उसका word size student 8 byte हो सकता है 16 byte हो सकता है 32 byte हो सकता है लेकिन हमारी जो devices हैं इनका word size या ये कितना data एक वकत में send and receive कर सकती है वो different है तो ये second reason पहला reason हमारा क्या था कि speed factor है दूसरा reason क्या है कि जो format है वो different है और student तीसरा इसका reason क्या है signals कि हमारी ये devices इनकी organization इनका structure एक जैसा नहीं है for example अगर students मैं CPU की बात करूँ तो ये pure electrical signals पे ये current पे काम करता है pure electrical है लेकिन अगर मैं students keyboard और mouse की बात करूँ तो ये electro mechanical है मतलब इसमें electric भी involved है और mechanical भी involved है दोनों की organization change होगी लेकिन अगर मैं hard disk की बात करूँ तो ये electromagnetic device है तो तमाम devices का structure उनकी organization और उनके signal एक दूसरे से different है इसलिए student ये हमारी इस line का ये answer है कि all IO devices are not directly connected to the CPU इस वज़ा से हम directly इनको connect नहीं करते हैं अब हम करते क्या है for example जैसे हम हमें high level languages आती है languages के बारे में हम discuss कर चुके है कि low level language क्या होती है और high level language क्या होती है low level language हमारी zero one binary language students जो computer को directly समझ आती है लेकिन high level language that is very close to human being language जिसको समझना हमारे लिए बड़ा असान है तो इसके लिए हम दिर्मियान में translator use करते है कि जब भी हम high level language में कोई program लिखते है computer को समझाने के लिए translator हमारी help करता है तो बिलकुल यहां पे भी जो ये interface सामने लगाए हुए है आप इनको translator समझ ले तो ये भी क्या करते हैं कि इनके अंदर हमारे registers लगे होते हैं memory buffer लगी होती है हम जो भी data भी जो आ रहे होते हैं वो अपने पास save करते रहते हैं और जब आपका data complete हो जाता है तो ये signal भी जो आ देते हैं CPU को कि मेरे पास आप के लिए इतना data पड़ा हुआ है जब भी CPU free होता है वो वहां से data को उठा लेता है या उस हमारा जो interface है उसके साथ communication कर लेता है अब next इसको देखते हैं स्टुनेंट्स के अगर मैं IO unit को theoretically discuss करूँ जैसे book में है बहुत सरी बातें जो book में लिखी हुए हैं हमने discuss कर ली कि क्यों हम IO unit को directly CPU के साथ connect नहीं करते हैं और उसमें जो तीन major factor हैं वो भी हमने discuss कर ली IO unit is a special hardware component स्टुनेंट्स बात याद रखनी है यह software नहीं है hardware component जैसे RAM एक hardware component है CPU एक hardware component है keyboard mouse एक hardware component है it works as a interface between CPU and IO device यह हमने देख लिया कि कैसे यह interface के तोर पे for example आप समझें कि यहां पे हमारा IO unit लगा हुआ है यह CPU और इन devices के दरम्यान में as a interface काम कर दा है जी students it carries out IO task without involving CPU के हमारी जो devices हैं उनको directly CPU को access नहीं करना पड़ता और बगैर CPU को involve किये यह हमारे जो problems हैं उनको solve कर देता है IO unit is connected to the bus the processor and all other devices are connected to the IO unit IO unit connected bus से connected होते हैं आप यह देखें के यह हमारी तीनों busses हैं और यह IO unit उनकों से connected हैं और last line के अंदर the processor and all other devices are connected to the IO unit with the help of busses normally हम जो है वो connect होते हैं तो आई होप के आज का जो स्ट्रेंट्स lecture है IO unit क्या इसका purpose क्या है इसकी functionality क्या है क्यों हम IO unit को use करते हैं यह आई होप के आपने इसको अच्छे से understand कर लिया होगा इन्शाला मिलते हैं next lecture में तब तक के लिए अल्ला हाफिस Thank you